Hello friends, welcome back to my channel creative cook Shalu और मैं हूं शालू। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं इंस्टेंट स्नैक्स की रेसिपी, जिसे हम क्विकली बनाकर तैयार करेंगे और ये खाने में उतनी ही ज़्यादा टेस्टी भी होगी। तो फ्रेंड्स, रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें जिससे मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने रोस्टेड मूंगफली के दाने ले लिए हैं, दो बड़े चम्मच। कच्ची मूंगफली को मैंने तवे पे रोस्ट करके इसके छिलके को निकाल दिया था। बारीक कटी हुई हरी मिर्च ले ली है, दो से तीन पिंच काला नमक, आधी छोटी चम्मच नॉर्मल नमक, एक चम्मच लेमन जूस, एक चम्मच टमाटो केचप, आधी छोटी चम्मच ज़ीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच चाट मसाला पाउडर और दो से तीन पिंच मैं यहाँ पे रेड चिली पाउडर का यूज़ कर रही हूँ क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। दो बड़े चम्मच मैंने मसाले वाले चने की दाल का यूज़ किया यहाँ पर। आलू भुजिया, अगर आपको सेव भुजिया पसंद हो तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हो, या फिर जो भी मिक्सचर नमकीन घर पर आपके अवेलेबल हो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर बारीक चॉप की हुई मैंने यहाँ पर कुछ वेजीज़ का यूज़ किया है। बारीक चॉप किया हुआ खीरा, बारीक चॉप किया हुआ गाजर, कुछ अनार के दाने लिए मैंने यहाँ पर, एक बारीक चॉप की हुई प्याज। ये देखिए अनार के दानों का कलर कितना अच्छा है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको टमाटर पसंद है इसकी जगह तो आप टमाटर का भी यूज़ कर सकते हैं बारीक चॉप करके। यहाँ पर हमने 250 ग्राम मुरमुरे का यूज़ किया है। कहीं पे इसे लाई भी कहते हैं, कहीं पे इसे मुरमुरे भी कहते हैं। आपको जितनी क्वांटिटी में बनाना हो आप उतना यूज़ कर सकते हैं। गैस पे हमने पैन को रख दिया है यहाँ पर और अब हम इसमें मुरमुरे को रोस्ट कर लेंगे। मुरमुरे को मैंने पैन में डाल दिया है। इसे रोस्ट करने के लिए ना ही मैंने ऑयल का यूज़ किया है, ना ही मैंने घी का। इसे हमें नॉर्मली ही रोस्ट कर लेना है बिना घी और ऑयल के। दो से तीन मिनट के लिए हम इसे रोस्ट कर लेंगे जिससे ये अच्छे से क्रंची हो जाए। ये देखिए गैस को हमें बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर रखना है और इसे लगातार चलाते रहना है जिससे कि ये जल ना जाए। इसे रोस्ट करते करते दो से तीन मिनट हो चुका है। तो चलिए अब मैं आपको दिखा देती हूँ कि कितने अच्छे से ये क्रंची हो चुके हैं। ये देखिए कितने अच्छे से टूट रहे हैं ये। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे एक दूसरे बर्तन पे।
हमने इसे ट्रांसफ़र कर दिया है एक दूसरे बर्तन पर। तो मुरमुरे को हमने अच्छे से रोस्ट करके इसे एक दूसरे बर्तन पर ट्रांसफ़र कर लिया है। ये देखिए कितने अच्छे से क्रंची हो चुके हैं ये। और अब हम इसमें बारीक कटी हुई वेजीज डाल देंगे, जिसे हमने पहले ही चॉप करके रख लिया था। बारीक कटी हुई प्याज डाल देंगे। इसे मैंने बहुत ही बारीक बारीक कट किया था। बारीक कटी हुई गाजर डाल देंगे। बारीक कटी हुई खीरा डाल देंगे। अनार के दाने डाल देंगे। अगर आपको अनार के दाने पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप करके टमाटर का भी यूज़ कर सकते हैं बारीक चॉप करके। मुझे टमाटर पसंद नहीं है इसलिए मैंने टमाटर का यूज़ नहीं किया यहाँ पर। आधी छोटी चम्मच ज़ीरा पाउडर डाल देंगे। बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। दो से तीन पिंच काला नमक डाल देंगे, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और आधी छोटी चम्मच नॉर्मल नमक का यूज़ कर रही हूँ मैं, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। दो बड़े चम्मच रोस्टेड मूंगफली के दाने डाल देंगे, इससे बहुत ही अच्छा क्रंची टेस्ट आएगा। आधी छोटी चम्मच चाट मसाला पाउडर और दो से तीन पिंच रेड चिली पाउडर, ये बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी है फ्रेंड्स, तो मैंने यहाँ पे कम यूज़ किया है। और अब हम इसमें डाल देंगे हरी धनिए की चटपटी चटनी। ये बहुत ही टेस्टी चटनी है फ्रेंड्स, इसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और अब हम इसमें डाल देंगे एक बड़े चम्मच टमाटो केचप, इससे बहुत ही अच्छा खट्टा मीठा फ्लेवर आएगा। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप भी इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करें। जब भी कुछ आपका हल्का फुल्का सा खाने का मन हो और भूख बहुत ज़ोरों की लगी हो, टाइम बहुत कम हो, तो इस रेसिपी को बनाकर ज़रूर ट्राई करें। आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है, क्योंकि हमने इसे बहुत ही क्विकली बनाकर तैयार किया है। तो आप भी इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करें। तो तैयार है हमारी instant bhelpuri बनकर बिल्कुल। देखने में ही कितनी टेस्टी सी लग रही है ना, खाने में उतनी ही ज़्यादा यमी है फ्रेंड्स। तो आप भी इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करें। तो तैयार है हमारी भेलपूरी बनकर बिल्कुल। लास्ट में हम इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच लेमन जूस, इससे बहुत ही अच्छा खट्टा मीठा सा फ्लेवर आ जाएगा हमारी भेलपूरी पर। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है फ्रेंड्स। तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं एक प्लेट पर। ये देखिए कितना अच्छा सा कलर आ चुका है हमारी भेलपूरी पर। तो हमने यहाँ पे ली है एक प्लेट जिसमें हम अपनी भेलपूरी को सर्व कर लेंगे। तो तैयार है हमारी बिल्कुल क्विकली भेलपूरी बनकर। तो आप भी इसे बनाकर ज़रूर एंजॉय करें फ्रेंड्स। आप चाहें तो इसे मॉर्निंग में, evening snacks के रूप में कभी भी बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। और अब हम इसमें ऊपर से डाल देंगे बारीक कटी हुई हरे धनिए की पत्ती। और अब हम इसमें डाल देते हैं अनार के दाने, जिसे हमने पहले ही बचा कर रख लिया था। इससे बहुत ही कलरफुल लगेगा फ्रेंड्स।
ये देखिए, और अब हम इसमें डाल देते हैं चने की दाल मसाले वाली। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप इसे ज़रूर डालें, नहीं तो आप इसे स्किप कर दें। अब हम इसके ऊपर से डाल देंगे आलू भुजिया। आपके पास अगर सेव भुजिया हो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर जो भी नमकीन आपके घर में अवेलेबल हो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। इसके ऊपर से हमने डाल दिए थे कुछ अनार के दाने, जिससे कितने कलरफुल लग रहे हैं ना फ्रेंड्स। तो तैयार है हमारी instant bhelpuri बनकर, बिल्कुल कितनी टेस्टी लग रही है ना फ्रेंड्स। तो आप भी इसे बनाकर ज़रूर एंजॉय करें। I hope friends कि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो, और पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें जिससे मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं मिलती हूँ आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video. Bye bye friends.